Assalamu Alaikum Dosto, मैं हूं शाहरुख और ये है Redmi K50i और इसका मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू कर चुका हूं। लेकिन अब मुझे इसमें कुछ ऐसे Features मिले हैं जिनके बारे में आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों वो जो Features हैं वो या तो सिर्फ और सिर्फ Xiaomi के फ्लैगशिप स्मार्टफोन में मिलते थे या फिर किसी भी Redmi फ़ोन में मिलता ही नहीं था। So let's talk about those features. सबसे पहला फीचर है वो है अनइंस्टॉल सिस्टम एप्लीकेशन का। जी हाँ, मैं जानता हूँ बहुत सारे फ़ोन में ये फीचर मिलता है, इसमें भी आपको वो मिल जाता है। एंड दोस्तों इस फीचर की मदद से आप किसी भी सिस्टम के ऐप्स को या ब्लोटवेयर्स को ईजिली रिमूव कर सकते हो, जैसे कि नोट्स एप्लीकेशन हो गया या फिर स्क्रीन रिकॉर्डिंग का एप्लीकेशन, कैलकुलेटर, ये सब कुछ आप ईजिली रिमूव करके इसे एक ब्लोटवेयर फ्री जो है फ़ोन बना सकते हो। तो जी हाँ, ये फीचर इसमें भी आपको मिलता है, that is really cool. उसके अलावा जो दूसरा फीचर मिलता है वो है Android 12 का एक्सेंट कलर। जी हाँ, ये आता है Android 12 के साथ में। एंड इस वजह से अगर आप इसमें कोई भी वॉलपेपर वगैरह को चेंज करते हो तो जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है या जो गूगल के एप्लीकेशन है उनकी भी कलर्स चेंज हो जाती है। तो जी हाँ, ये Android 12 के एक्सेंट कलर्स को अच्छे तरह से सपोर्ट करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो तीसरी चीज़ है वो ये है कि ये मैंने पहला फ़ोन देखा है Redmi की तरफ से जिसमें बिल्कुल अपडेटेड नोटिफिकेशन पैनल मिलता है। मीन्स ये है कि इसमें आपको तीन अलग-अलग पेजेस वाला नोटिफिकेशन पैनल है, या आप दो ही पेज कहो लेकिन तीन तरह से ये जो है शो कर सकते हैं। मतलब ये है कि यहाँ पे ऐसे ही ऊपर से टॉप से करोगे तो आपको टॉगल मिल जाएगा, उसके बाद ये जो टॉगल है आप उसे स्वाइप कर सकते हो लेफ्ट और राइट, और अगर आप राइट ज़्यादा स्वाइप करोगे तो फिर आपको नोटिफिकेशन पैनल का जो है मेनू मिल जाएगा जहाँ पे आपके नोटिफिकेशन शो होते हैं। तो ये जो है पेज पहले जो है एक ही जगह आया करता था, जो पूरे के पूरे टॉगल्स है वो ऊपर से नीचे वर्टिकली स्क्रॉल होते थे, अब ये जो है हॉरिजॉन्टल हो गया। और यहाँ पे आपको दो तरह के स्लाइडर मिलते हैं, एक है दोस्तों ब्राइटनेस का और दूसरा है यहाँ पे म्यूजिक के वॉल्यूम का। तो ये जो है नया वाला नोटिफिकेशन पैनल मैंने पहली बार देखा है किसी Redmi phone में इंडिया में। उसके अलावा जो दोस्तों यहाँ पे अगला सेटिंग मिलता है वो है ट्रांजिशन का, जो कि मैंने फ्लैगशिप में भी नहीं देखा। ये क्या है मैं आपको बताता हूँ। तो अगर आप जाते हो सेटिंग्स में एंड उसके बाद अगर आप जाते हो होम स्क्रीन के सेटिंग्स में तो आप देखोगे कि एक फीचर मिलेगा एनिमेशन स्पीड, जिसमें रिलैक्स्ड पे ये पहले से सेट होगा। एंड अगर आप इसे बैलेंस्ड पे करते हो तो एनिमेशन हल्का फास्ट हो जाता है, और अगर आप इसे आगे करते हो फास्ट मोड पे तो जो आपका एनिमेशन है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाता है। तो बेसिकली दोस्तों ये जो फ़ोन है बहुत ही ज़्यादा स्मूथ इसलिए भी लगा क्योंकि इसके एनिमेशन को रीवैम्प किया गया है और बहुत ही स्मूदर एप्लीकेशन दिया गया है। इसलिए कोई भी मतलब अगर मैं रिलैक्स्ड पे रखता हूँ ना एनिमेशन को, तो कोई भी एप्लीकेशन को ऊपर नीचे खोलने बंद करने पे बहुत ही स्मूथ फील होता है। जैसा मैं आईफोन यूज़ करता हूँ ना उस तरह का फील होता है। ये इतना अच्छा एनिमेशन के साथ में आता है। सो रियली में दोस्तों ये वाला फीचर को आप टेस्ट करना है। अगर आपका एनिमेशन आपको लेजी लग रही है, आपको फास्ट करना है, तो जी हाँ वहाँ से रिलैक्स से करके फास्ट कर सकते हो।
उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर मिलता है वो है आपको इरेज पीपल का। अगेन कोई भी Redmi फ़ोन में मैंने ये फीचर अभी तक नहीं देखा था। इरेज में बस दो ही ऑप्शन होते थे, लेकिन अब आप इरेज पीपल का फीचर इस फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। कैसे करना है तो आपको अपनी गैलरी में चले जाना है एंड कोई भी फोटो खोलना है जिसमें आपको किसी जो है पीपल को रिमूव करना है। जैसे कि ये जो फोटो आप देख रहे हो इसमें रणबीर कपूर का पोस्टर लगा हुआ है, मैं चाहता हूँ पोस्टर से वही गायब हो जाए। मैं बस उस फोटो के एडिट में जाऊँगा, ए आई में जाऊँगा, इरेज फीचर में जाऊँगा, तीन अलग अलग ऑप्शन मिल जाएंगे, पीपल पे मैं सेलेक्ट करूंगा एंड उसके बाद जो है मैं किसी भी पर्सन पे टैप करूंगा जिसे रिमूव करना है और क्रॉस पे टैप करते ही वो जो पीपल है वो उस इमेज से ऐसे हट जाएगा जैसे माना वो था ही नहीं। एआई बहुत तगड़ी है इसकी दोस्तों एंड ये फीचर आपको बहुत ही कमाल का होने वाला है। अनवांटेड पीपल जो कि आ जाते हैं आपके फोटोज़ में, उन्हें आप इजीली रिमूव कर सकते हो। तो नेक्स्ट फीचर है कमाल का, वो है दोस्तों इसका गेम टर्बो, जो कि गेम स्पेस नाम से बदल दिया गया है और बिल्कुल नया वर्जन लाया गया है। मतलब जो गेम टर्बो है ना वो बार बार चेंज होता ही रहता है और इसमें भी बिल्कुल नया वर्जन है। तो आप इसे ओपन करोगे तो आप देखोगे कि जो है बहुत ही अच्छी सी यूआई देखने को आपको मिलती है यहाँ पे। वहाँ पे आपको एफपीएस वगैरह भी शो करेगा, बूस्ट कर सकते हो वहीं से। एंड हॉरिजॉन्टली स्वाइप करके दोस्तों आप यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस को देख सकते हो, वॉइस चेंजर वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो जी हाँ, ये फीचर आपको मिल जाता है। It's a really good game turbo या फिर गेम स्पेस आप कह लो। एंड पूरा का पूरा गेम स्पेस का भी यूआई बदल गया है, तो अब आपको गेम जो है लेफ्ट से ऊपर नीचे स्वाइप करना पड़ेगा एंड आपको पूरा व्यू दिखाएगा गेम का कि वो कैसा है। तो that is really good दोस्तों। उसके अलावा वीडियो टूल बॉक्स जो है अब नया ऑप्शन मिलता है दोस्तों वीडियो टूल बॉक्स में, वो क्या है तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, उसके बाद जाओगे स्पेशल Features में, फ्लोटिंग विंडोज़ के अंदर अगर आप जाओगे तो वहाँ पे आपको साइड बार देखने को मिल जाएगा। जी हाँ, साइड बार अब आपको फ्लोटिंग विंडोज़ के अंदर कर दिया गया है। साइड बार में दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता है कि आप चूज़ कर सको कि कौन सा वीडियो एप्लीकेशन है, कौन सा गेम गेम एप्लीकेशन है। तो ऑलवेज शो इनेबल करके हमने वीडियो ऐप्स में यूट्यूब वगैरह को सिलेक्ट कर लिया और गेम्स में हमने जो है कुछ गेम्स को सपोर्ट कर लिया। उसके बाद अगर हम यूट्यूब में जाते हैं तो ये जो हमारा साइड बार है वो आ जाएगा, उसे हम स्वाइप करते हैं तो अब आपको यहाँ पे ऑटो रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिलेगा, जो कि ऑटोमेटिकली सिलेक्ट करेगा आपके वीडियो के हिसाब से कि आपका फ़ोन का डिस्प्ले कितने रिफ्रेश रेट पे होना चाहिए। तो अगर आप मान लो थर्टी हर्ट्ज वाला, थर्टी एफपीएस वाला वीडियो देख रहे हो तो आपका जो स्क्रीन है वो थर्टी एफपीएस पे स्विच हो जाएगा, और अगर आप सिक्सटी एफपीएस वाला वीडियो देख रहे हो तो आपका जो स्क्रीन है वो ऑटोमेटिकली सिक्सटी एफपीएस पे स्विच हो जाएगा उस ऑप्शन को इनेबल रखने के बाद। इससे आपकी बैटरी भी बचेगी एंड आपको जो है ऑप्टिमम मज़ा भी मिलेगा आपको वीडियो देखने का। And that is really cool feature, जो कि नया फीचर आया है इस साइड बार में, या फिर आप कह सकते हो वीडियो टूल बॉक्स में। उसके बाद दोस्तों जो मोस्ट प्रीमियम फीचर आया है, जो कि मतलब मुझे लगता है कि Redmi वालों को बात करना चाहिए इस फीचर के बारे में, जो कि उन्होंने बताया भी नहीं, मतलब पहली बार आया किसी Redmi डिवाइस में इंडिया में, एंड बहुत सारे प्रीमियम फोन्स में भी ये फीचर अवेलेबल नहीं है। एंड वो फीचर है दोस्तों बैक टैप का। जी हाँ, इस फ़ोन के अगर आप बैक पे टैप करते हो तो आप अलग-अलग फंक्शन कर सकते हो, ये आपको इसमें मिल जाता है। तो सिंपली आपको इसे इनेबल करने के लिए सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग्स मिलता है उसमें जाना है, जेस्चर्स में चले जाना है एंड नीचे आप देखोगे डबल टैप फिंगरप्रिंट सेंसर तो मिलता है, यानी कि फिंगरप्रिंट पे डबल टैप करके भी ऑप्शन ले सकते हो, लेकिन ठीक उसके ऊपर बैक टैप का फीचर मिलता है।
इससे आप चूज़ कर लो कि डबल टैप से क्या होना चाहिए और ट्रिपल टैप से क्या होना चाहिए, एंड उसके बाद जो भी आप फंक्शन करोगे वही होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे डबल टैप से कंट्रोल सेंटर ओपन हो जाए वो मैंने चूज़ किया, ट्रिपल टैप से स्क्रीनशॉट ले ले वो मैंने चूज़ किया। तो उसके बाद दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन को कुछ इस तरह से होल्ड किए हो, बेसिकली नीचे के साइड ऐसे अच्छे से काम नहीं करेगा, तो अगर आप ऐसे होल्ड किए हो एंड उसके बाद अगर आप इसके बैक पे तीन बार ऐसे टैप करते हो तो ये जो है स्क्रीनशॉट ले लेता है, या फिर अगर आप डबल टैप करते हो तो जो कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पे खुल जाता है, जो कि बहुत अच्छे से काम यहाँ पे करता है। ये जो बैक टैप का फीचर है ना दोस्तों, मुझे याद है ये मैंने या तो चाइनीज़ स्मार्टफोन्स में देखे थे जो कि महंगे आते थे, या फिर मैंने Xiaomi के Mi 12 Pro series में शायद ये था। तो ये फीचर आपको यहाँ पे Redmi में मिल रहा है, that is really cool. उसके अलावा स्क्रीन रिकॉर्डिंग अब आप इसमें 90 एफ पी एस तक कर सकते हो, जो कि बहुत अच्छी कमाल की बात है दोस्तों। Redmi के I don't think कि कोई और फ़ोन में आपको 90 एफ पी एस के स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिलता है। ये काफ़ी पावरफुल फ़ोन है, इसलिए इतना कुछ जो इनेबल हो पाया है। तो आपको बस स्क्रीन रिकॉर्डिंग के सेटिंग्स में जाकर 90 एफ पी एस पे सेलेक्ट कर लेना है। एंड दोस्तों यहाँ पे क्योंकि इसमें MIUI 13 मिलता है तो MIUI 13 के कुछ विजेट्स भी आपको मिल जाते हैं। कैसे आपको मिलेगा, तो बेसिकली अगर आप होम स्क्रीन के विजेट्स पे जाकर के कुछ भी सेलेक्ट करते हो तो आपको जो विजेट मिलेगा वहाँ पे नॉर्मल मिलेगा, लेकिन इसके लिए आपको ऐप वॉल्ट इनेबल करना पड़ेगा। एंड इस फोन में पहले से आपको जो है ये गूगल का जो है फीड इनेबल है, तो आप इसे डिसेबल कर दो। सिंपली आप सेटिंग्स में जाओ, होम स्क्रीन में जाओ, यहाँ पे रहेगा माइनस वन स्क्रीन, उस पर आप क्लिक करो और यहाँ पे जो है ऐप वॉल्ट को सेलेक्ट कर लो। ऐप वॉल्ट को सेलेक्ट करने के बाद जब आप ऐप वॉल्ट में जाओगे एंड वहाँ से कोई भी विजेट्स को ऐड करोगे तो ये बिल्कुल नया वाला MIUI 13 का विजेट्स नजर आएगा, जो कि स्क्वायर शेप्ड होगा। एंड ऐप वॉल्ट में आप अलग अलग नए नए विजेट्स को जो है ऐड कर सकते हो इस फ़ोन में। तो ये सब कुछ Features थे दोस्तों जो कि इसमें मिलता है, जो कि बिल्कुल ही कमाल के Features हैं एंड बिल्कुल ही Unique Features है, जो कि मैंने कहा ना अगेन सिर्फ ये शायद इकलौता Redmi है जिसमें इतने सारे Features आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एंड ये पहला Redmi भी है जो कि इतना ज़्यादा पावरफुल है, इतने सालों के बाद आया। <laughs> मतलब Redmi K20 Pro के बाद दोस्तों ये पहला Redmi smartphone है जो इतना तगड़ा प्रोसेसर के साथ में आता है, जो कि 90 एफ पी एस PUBG को भी सपोर्ट करता है, जो कि दोस्तों डे टू डे यूसेज में या फिर परफॉर्मेंस के मामले में बिल्कुल ही किलर है, जो कि 144 हर्ट्ज़ को भी पुश कर देता है। And that is really nice. And pricing तो मस्त है ही। बाकी के लिए आज का इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको बाई करना होगा तो भाई रियली में मेरे तरफ से ये रिकमेंडेड है, जिनको एलसीडी से प्रॉब्लम नहीं है, it is really great LCD. इसके बारे में ज़्यादा कुछ बात करने की जरूरत नहीं, मैंने रिव्यू कर लिया है। बट हाँ, जिनको एलसीडी से प्रॉब्लम नहीं है, it is really a great smartphone. अब कुछ लोग कहते हैं अगर ये एमोलेड होता तो क्या, तो भैया पाँच छः हज़ार बढ़ जाता, फिर आप कहते हैं महंगा है। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।